वापस से व्लॉग बनाना तो आज मैंने सोच लिया है कि मैं आज से डेट बताना स्टार्ट कर दूँगी ताकि मेरी वीडियो जल्दी डलें अगर मैं डेट नहीं बताती हूं तो फिर मेरी लटकी रहती है वीडियो अभी खेल रहा है पढ़ाई कर रहा है वुक में तो मों साडे चार년 चार-20 कि सबस्क्राइब अब आज से सबस्क्राइब हो ड्यां से इंडे़ को हाई वापस से लग गया वजय तो मतला इस हो गया क्यों हम एक हुए हैं हेट्र चल के अच्छे स्के मतलब पूरे कपड़े पाई क्या ही हो रहा है वह यह नहीं हुने हम अब पर किया को प्रवात कर ले तो वही कि मैं थोड़ा बहुत कैसा के क्या हो में तो वहां से हवा आती है तो मेरा भी आज थोड़ा सा गला पकड़ा हुआ है तो मैंने भी गरम चाय पी है काफी का मतलब कढ़ा के अध्रक वगएरा डाले के और हीटर वगएरा भी ऑन कर रखा है तो क्या पता आराम मिल जाए और में को थोड़ा सा अंदर ही अंदर कोल्ड भी फील हो रहा है लेकिन मैंने सोचा कि आज वापस से करते हैं स्टार्ट व्लॉगिंग आज क्या आज से करते हैं बहुत दिन हो गए टालते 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 अब आजे और रीमा ने भी जिम्मा उठा लिया है कि अगर तू नहीं कर पाएगी तो हम तेरी वीडियो करेंगे यह है लेकिन कर ले विडियो बना ले क्योंकि यहीं मेम्रीज जो सेव करनी है और आप लोगों की help भी बहुत जरूरी है कि यह बताओ वो बताओ तो आज की वीडियो में ने सोचा है कि मैं यह एडशेप का अपडेट ज़रूर दूँगी काफी लोगों ने बोला है में को लोगों का भरपूर प्यार मिला है काफी अच्छा लगा मुझे और काफी लोगों को help भी मिली है उससे लेकिन कुछ लोगों को वीडियो समझ में नहीं आई तो मैं उसकी बारे में भी आज डिसकस करूंगी और अपडेट भी दूंगी कि मेरे बच्चे का हैड का शेप ठीक अच्छे से घेलने के मूड में अक्ति वो रखे विल्कुली तो मैं सजा वीडियो स्टार्ट करते हैं उसके बाद देखते हैं कब सोएंगे फिर उठेंगे यह सब्सक् 상rien करूंगी अब अभी मेरे को अपडेट देना था आपको कि मैंने आज से वापस से उठा लिया है फोन व्लॉगिंग के लिए तो चलो मिलते हैं फिर बाद में अभी थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं पानी वाटर क्या पी रहे हैं काजना नहीं होता है ऐसे करते हैं नम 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 यम अट्जा विदियो बना री माषी है अचले बावनी बिए ना नम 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 भी नम आहें क्री नही आपको 양 और कि आख happens unreal निम एं ju इन में डूथ तो गई अब जाके तो ये बहु है पांच बजे और शार में इतने ज्यादा भाशी नाज़ा है ठंड के टाइम में भी तो मोई टिशू पर से सुखाना पड़ता है इसका सर तो अभी पांच बजे जाके सोया है अब वही देख लो आप सारा दिन सोयेगा सूबह पांच बजे सो के शाम को उठता है और सारी रात जागता है सारी रात इसको खेलना होता है बीभी मैंने जब उसके बाद खुद सो जाओंगी और बाद मैं आपसे मिलती हूं जब मैं उठती हूं उसके बच्चों के हैं तीन मैं उठ गई थी दो बज़े के आसपास और यह बच्चा भी उठ गया था खेल रहा था काफी तो मेरी व्याग खुल गई बहुत जादा नीद आती है क्योंकि सुबह के टाइम सोता ने जैसे पांच बजे यह सोया है तो उसके बाद मुझे सोने में एक घंटा आराम से लग जाता है मैं वेट करती हूं कि यह उठेगा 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 क्योंकि एक बार सोने के बाद बच्चा प्रपर नहीं सोता है बीच में उठता ही रहता है बीच में आज एक बार ऑफिस गयारा बारा बजे तब उठना पड़ता है खाना पानी दूद्ध यह सब देने के लिए तो अभी मैं प्रॉपर दो बजे तक उठी हूं इतनी नहीं दो पाती है यार धंक से होई नहीं पाती है अभी मुझे इतना जादा कोल्ड हो रहा है म तले में दर दो रहा है नाक में कहीं पे तो दर दो रहा है मैं सोच तीम लूंगी अभी उसके बाद आपको अपडेट करूंगी आगे की बाते और आज मुझे आपको बताना था कि इसके हैडशेप का क्या सीन है वह भी बताऊंगी थोड़ी देर में और काफी लोग मुझ स्टडी करके रखा था मैंने और मेरे हस्बंड ने लेकिन फिर मतलब जब यह हुआ तब समझ में आया कि तब भी कुछ समझ में नहीं नोटे सी नहीं हुआ इतना जादा क्योंकि हम भी न्यू मदर और फादर थे तो उसके बाद धीरे-धीरे मतलब जब चेंजिस देखने को मिले ना कि इसका है लंबा होने लग गया था सर पीछे से तो तब समझ में आया कि क्या सीने क्या नहीं उसकी बाद हमने अच्छे से प्रॉपर स्टडी किया डॉक्टर से कंसल्ट किया तब समझ में इसको कोन है और वो किस वज़े से होता है यह भी मैं आपको थोड़ी देर में बताती हो अभी मैं थोड़ा कर लेती मैं सुच रही पहले स्टीम ले लू बहुत ज्यादा कोल्ड हो रहा है और बाहर ना एक दम थंड के थपेड़े नहीं होते वह पड़ते हैं जब भी बाहर जाते हैं तो इतना है बच्चा नहने वाला है ना मैं नहने वाली पर 24 घंटे कम से कम आज और रात में आज मतलब यह जो दिन बचा है इसमें और रात में और मैं स्टीम लूंगी गरम वाली में को शायद उससे जल्दी अराम मिल जाए बहुत जादा दर्ड दर्ड फील हो रहा है यहां पर तो कहीं पर और नीन भी अच्छे से तो नहीं हो पाई यह लेकिन हां ठीक हो गई है काफी हद तक तो अभी थोड़ा काम करूंगी उसके बाद मैं आज से मिलती हूं बाकी की अपडेट्स देती तो अभी मैंने पैन लिए यह वाली क्या है पिस्ता की ठंड ना लगे और जुखाम हो रहा है बहुत जादा ब्रेश वगरा क यह कोई प्रमोशन नहीं था आप सब को भी पता होगा यह नॉर्मली मैं यूज करती हूं इसलिए मैं बता रही हूं और मैंने मम्मी को भी बुला ली आए क्योंकि यार बहुत ज्यादा ठंड है तो मैं बाहर जाके दवाई नहीं ला सकती हूं ना ही मैं रीमा को भेज सकत हूंगी उसके बाद देखते हैं कि क्या एंधी लिठी आए कि बहुत तो मतलब बैद अब नहीं अधार थायोगी तो पर यह अदि देख देखे हैं तो पिल्कुल कुछ समझ में नहीं यहारा भी यह व्यादा होँगी जो पैल पड़ा है तो संगवाएंगी उसके बाद आपको बदाती हूँ क्या करना है मम्मी आ चुकी है चलो मम्मी से मिलवाती हूँ है लड़के तो मम्मी बैठी है हाथ पेखने ताकि इसको उठा सके गोदी में पाले पाले बच्चे को अभी ऐब úपरी और आहिए मारा इसमा दो नानी को बदें नानी कोदा कटदा किया में के लिए तो यहां पर मैं ट्राइब करह को मैं आपको इसके जएप दिखा सको हूं कि कितना इंप्रोअ पहले कॉन हेड था उपर से निकला हुआ था लेकिन अभी मैंने मालेश करके काफी इंप्रूव कर दिया है तो अभी मैंने सुचा चलो चाय बना लेते हैं यह तो बाद में भी दिखा दूगी तो मैं फटा फट से चाय बनाने के लिए आ गई हूं कि मम्मी भी आ गई थी तो मैंने सुचा चाय बना नाश्ता बना करके दवाई ले लोंगी तो मैंने सुचा साथ के साथ चलो चाय चढ़ा दी कपड़े भी लगा देते हैं दूलने के लिए तो आजकल क्या है कि मैंने वह आटोमेटिक मशीन होती है वह वाली ले लिए इसमें मुझे कुछ नहीं करना पड़ता भी इसमें डेड़ घंटा करीब लगने वाला है देखो इसने अपने आप कैलकुलेट करके ना बता दिया है कि मैं कितना मतलब पहले राउंड गुमा गुमा के देखती है कि मैं कितना टाइम लगाऊंगी उसके बाद इसमें बता दिया कि डेड़ घंटा में ले और चाहिए से बीष se तो झालोगी और साथ में देख़ोंगी क्या खाना है तो मै नले ही applause तो मैंडे अन्हों के मूmm कि यह ख़शा है और साथ खान देख है तो अगर वो खाने के मूल में हुआ तो मैंने उसके थोड़ा सा सा figuresroe rice विंआग कुझ की पन applies तो मै roll french निलाएक और निलाएक यह को लग रहा है मैं पी रहा हूं बढ़ाओं के देखेगा वीडियो तो बोलेगा ममा कितना पागल बनाते ते में को चाय पिलाओंगी चाय नम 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 कोई रहा हूं इतना चाय का दिवान हो रहा है उतना चाय पिलाओं नम इतनी पीनी थी तो वह इतने बड़े बच्चे का क्या रहता ना जो आपकी प्लेट में हमें को वह खाना है जो आप मेरे लिए लाए और नहीं खाना तो हमें थोड़ा सा न टच कराना पड़ता है ग्लास इसको अगर हम चाय पी रहे है तो पिलाते नहीं है लेकिन टच कराते है तो यह उसको satisfaction मिल जाती है अभी मैं अभी के साथ खेल रही हूं उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी इसके head की shape proper और पूरा बताऊंगी अच्छा तो guys देखो अभी मैंने आपको proper clip shoot करके दिखाई है कि इसके head की shape बिलकुल proper आ गई है अच्छे से मैंने एक video पहले बनाया था उसमें मैंने सारे tips बताया थे कि क्या करना है कैसे करना है अब कैसे maalish करना है कैसे आप shape दे सकते हो बच्चे के head को तो यहां से उपर की side से न किला बता इसका आप मेरी पिछली वाली वीडियो ज़रूर देखना और अभी भी कुछ भी समझना है तो प्लीज कमेंट्स करना बहुत सारे तो मैं एक बार फिर से अच्छे से डीटेल में बता दूंगी इस वीडियो में इतना ही आपको हैडशेप अपडेट के बारे में बताया है डीटेल क्योंकि मैं एक वीडियो प्रॉपर इसके उपर बता चुकी थी अगर अभी भी आपको समझ नहीं है तो प्लीज कमेंट्स में लिखना तो मैं जिसके ज़्यादा कमेंट्स होंगी तो मैं पक्का वो करके वापस से वीडियो बना दूंगी तो आगे की वीडियो कंटीनू देखना अभी मैंने हैड मसाज भी की है बेबी की कैसे करते हैं प्रॉपर वीडियो बनाया है ख्लिप बनाया है एक चोटा सा तो वह भी देखना ताकि आपको अच्छे समझ में आए कि आपको शेप कैसे देनी हैं की मुवमेंट कैसे रखनी है ताकि बच्चे का हैड पू को रहाज में भूज नहीं कोई नहीं खाले खाले ठीक है आराम मजा रहे नहीं जूती है नहीं है मजा रहे बता देख दय गूत मेजूती कि खाले का रख दयु घै अधे। पाइव मुर्ण मसलुक्षधी मरीब जायाड़ कि अमुम्मा seekers नीतरतते हैं यहाण जाया हुना तुम एकटरते हैं उसमेοιकों आख साथ कोकुषिये यहां जाओ कि भीड़ा हुए हुए हुएं जाए हं एकछे किले हां, कर दो FUCK किसी बच्चे के देट आते थोड़ा सर बता मैं सम्झा रहा हूं यह नहीं नो मैंने का बच्चा निवा तुम इसे सब ले लो अपना सटी कर अपने बाल वड़ा अपना यह कर वो कर अपने पहले मेरी वीडियो में देखा होगा कि पहले बिल्कुल भी मालिश निकर वाता था है यहाथ बीन मतर्ड टेच नहीं करने देखा लेकिन अब यह कि थोड़ा बहुत मैं करती हुआ तो अच्छे से करा लेता है फिर भी पर वह यह कि मैं जादा करती नहीं क्याप वग अब काफी इंप्रूमेंट है बेबी के मेरे हैड में तो मतलब आपने पहले स्टार्टिंग में भी देखा था बाकी मैं आई बटन में लिंक भी कर दूंगी वीडियो जो मैंने प्रॉपर वीडियो बनाई है कि कैसे शेप दें उसको कैसे मतलब सुलाने की ट्रिक्स शेप देने की ट्रिक्स हर चीज की मैंने उसमें बताया हुआ अच्छे से डीटेल में तो मैं वो लिंक कर दूंगी आई बटन में आप एक बड़ चेक कर लीजिएगा जिसको भी मतलब जरूत हो फ्लैट हैड के लिए काम आएगी मतलब वह प्रॉपर शेप देने के लिए काम आ देने का ट्राइक करते हैं तो ऐसं के बाद तो कि तरीट है थोड़ा वह आखिसे के तो आप बहुत जल्दी कवर कर लोगे तो मेरे तो शेवन मन्त में हो गया था कम्प्लीट अच्छे से अभी भी मुझे ठीक लगता है लेकिन कभी-कभी मेरे हस्बेंट बोलता है कि नहीं हलका सा दवावा एक साइट से अभी भी लग रहा है तो वह धीरे धीरे टाइम के साथ मुझे लगता है हो जाएगा और बाकी जब बच्चा खड़ा होना बैठना शुरू करता है न तो तो काफी हद तक फरक पड़ता है क्योंकि बॉड़ी बंदर कर दोगे ना तो बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है बहुत जल्दी शेप में आ जाता है उसके बाद तो यह कि दीरे-दीरे थोड़ा सा मसल्स डेवलप हो जाती तो टाइम लगता ही है पर ठीक है मेरे बच्चे का तो हो गया अच्छे से मैं कर पाई शेप में तो इस बात की बहुत खुशी है अभी मेरा फेस देखके आपको लग रहा होगा कि कैसी शकल बनागे बैठीए क्या करो है सरदी इतती जादा है धूप और निकलती नहीं अच्छे से अभी एक दो दिन से ठीक है थोड़ी सी निकल रही है लेकिन वही की बाहर बिल्कुल भी न क्योंकि काफी जादा बार इसको पहली सर दीती जुखाम नहीं होना चेहता हमें थोड़ा और केर करनी चाहिए तो काफी बार जुखाम हुआ तो इस वज़े से अब मैंने सोचा कि जब तक गर्मिया नहीं आ जाती मतलब थोड़ा मौसम चेंज नहीं हो जाता मैं थोड़ा गेट बंद करके अच्छे से बनाती हूं पर फिर भी थोड़ा डर तो लगता है कि बच्चे को मतलब हमारी वज़े से एफेक्ट नहीं हो जाए किसी चीज में और बाकि अभी भी किसी को अगर वीडियो समझना आई हो या फिर कुछ तो अगर पॉइंट मैं छोड़ रही ह है तो आप कमेंट बॉक्स में भर भर के लिखो फटाफट मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगी अपनी तरफ से और इसके पहले जो मैंने हैड शेप की उपर वीडियो बनाई थी वह मैंने प्रॉपर मतलब बताया है उसमें सब कुछ मैं वापस से बता रही ह है कि कैसे मैंने किया है ठीक बच्चे का है और अभी मैंने अपडेट देने के लिए आपको यह वीडियो बनाया है और मेरा इंस्टाग्राम आइडी है मीप्रिया 16 जिसको भी कोई अलग कोशन होता है जो आप यहां पे नहीं पूछ सकते हो मैं आजकल थोड़ा कम एक्टि तो इंस्टाग्राम पर हर किसी का रिपलाइफ फटाफट कर देती थी पर अभी थोड़ा सा एक्टिव नहीं हूं आप पर मैं धीरे धीरे ट्राइब करूंगी कि इस पर और उस पर दोनों पर अच्छे से एक्टिव रहूं तो आप यहां पर भी कमेंट्स करना बहुत सार वीडियो में थैंक्यू सो मच पू वाचिंग शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना जिस इसने सब्सक्राइब निक यह जल्देल्दी कर देना अभी भी मेरे चैनल पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो नौट सब्सक्राइब वाले रेशो में आते हैं वह मैं आपको एक बार स्क्रिंशोट लगा के दिखा दूँगी तो इसलिए सब्सक्राइब भी कर देना लाइक भी कर देना बहुत सारे चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच पूर वाचिंग बाई